रफ्तार न्यूज में एक बार फिर आपका स्वागत है। बागपत जिले के खेकड़ा थाना पुलिस के हाथ एक बड़ी सफलता लगी है, जहाँ पुलिस ने लूट की वारदात को अंजाम देने की फिराक में खड़े तीन शातिर बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार कर उनके कब्जे से चार तमंचे, चौदह जिंदा कारतूस व एक मोटरसाइकिल बरामद की है। फिलहाल पुलिस बदमाशों के अन्य साथियों की गिरफ्तारी के प्रयास में जुटी है। दरअसल आपको बता दें, खेकड़ा थाना पुलिस को मुखबिर की सूचना पर बदमाशों की सूचना मिली थी कि खेकड़ा बड़े गाँव मार्ग पर बदमाश किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में है। इसके चलते पुलिस ने इलाके में नाकाबंदी कर दी और बड़े गाँव के पास सैदपुर नहर की पुलिया के पास मोटरसाइकिल पर सवार तीन बदमाशों को रोकने का प्रयास किया तो बदमाश जंगलों की तरफ भागने लगे, जिसके बाद पुलिस ने तीनों बदमाशों को रवि, विशाल और प्रताप घेर कर गिरफ्तार कर लिया। उनके कब्जे से चार तमंचे, चौदह कारतूस व एक लूटी हुई होंडा साइन मोटरसाइकिल बरामद की है। फिलहाल पुलिस बदमाशों के अन्य साथियों की गिरफ्तारी का प्रयास में जुटी है। बागपत से वीरेंद्र तोमर के साथ ताजिम राणा की रिपोर्ट।
सर खुलासा क्या है?
अपर पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में थाना खेकड़ा पुलिस और थाना बिनौली पुलिस ने सराहनीय कार्य करते हुए कुल पाँच अपराधियों को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से कुल छह असलहे और सोलह कारतूस इनसे बरामद हुए हैं। और इसमें उल्लेखनीय है कि थाना बिनौली पुलिस ने एक अज्ञात, बिल्कुल ब्लाइंड 307 का केस, हत्या के प्रयास का केस सॉल्व किया है। दिनांक 23 तारीख को एक अनुज नाम के दूध व्यापारी जो कि अपनी पिकअप से शाम में जा रहा था, दो अपराधियों ने उन पे फायर किया था और अज्ञात के विरुद्ध अभियोग इसमें पंजीकृत था। इसका खुलासा करते हुए दो शातिर अपराधी सागर और अनिल इनको गिरफ्तार किया है और घटना का खुलासा हुआ, इनके पास से असलहे बरामद हुए हैं। दोनों अपराधियों का व्यापक क्रिमिनल हिस्ट्री है, इसमें हम लोग फर्दर और कड़ी कार्रवाई करने जा रहे हैं। साथ ही साथ खेकड़ा पुलिस ने तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है, जिनके द्वारा कई लूट की घटनाओं को कारित करना बताया गया है। इनकी पूरी हिस्ट्री हम लोग निकाल रहे हैं। साथ ही साथ क्राइम लूट की घटनाओं के साथ साथ इनके द्वारा असलहों की तस्करी भी की जाती थी। मुजफ्फरनगर से ये असलहे लाकर यहाँ लोकल लेवल पे सप्लाई करते थे। इनसे कुछ और भी इनपुट मिली है हमें, इसमें हम फर्दर आगे चीज़ों को डेवलप कर रहे हैं और आगे भी इसी तरह की कार्रवाई चलती रहेगी।